इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सोर्स जो Searching Technique है ना उसके MCQs के बारे में। तो फर्स्ट MCQ है, in dash check the element of a list one at a time without skipping an element. ठीक है, वो कहता है कि हमारे पास एलिमेंट्स की लिस्ट है, ठीक है, हम जो सर्च करते हैं वन बाय वन, ठीक है, मतलब हमारे पास एलिमेंट्स हैं ऐसे 1 2 3 4 5, हम पहले इसको सर्च करेंगे, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, बिना स्किप करे, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है हमारे पास, लीनियर सर्च। तो इसका आंसर क्या आ गया, लीनियर सर्च। नेक्स्ट है, what is the best case for linear search. Linear search के लिए बेस्ट केस क्या होगा? अब ये आपके पास एलिमेंट है, ठीक है, ये आपके पास क्या है, 5 एलिमेंट है। बेस्ट केस क्या हो सकता है? बेस्ट केस हो सकता है कि आप 1 को सर्च कर रहे हैं और 1 आपको इनिशियल स्टार्टिंग में ही मिल गया ना, तो बेस्ट केस तो यही हो सकता है कि आप 1 के लिए सर्च कर रहे हो और 1 आपको पहले नंबर पर ही मिल गया। तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी, ऑर्डर ऑफ 1। ठीक है जी बात। तो यहीं पर, यहाँ पर लिखा है time complexity order of n log n log n n one. तो आंसर क्या आ गया, डी, ऑर्डर ऑफ 1, क्योंकि 1 आप सर्च कर रहे थे मान लो और 1 आपको स्टार्टिंग में ही मिल जाएगा। What is the worst case linear search. Worst case में क्या होगा कि मान लो रोस्ट केस में आप 5 को सर्च कर रहे हो, ठीक है, और 5 आपका पड़ा है लास्ट में, ठीक है, तो मान लो एन एलिमेंट थे आपके और जो आप सर्च कर रहे हो वो एलिमेंट लास्ट में है आपके पास, ठीक है, तो आपको सारे एन के एन एलिमेंट सर्च करने पड़ेंगे लास्ट एलिमेंट तक पहुंचने के लिए, क्योंकि लीनियर है ना, लीनियर तो क्या करता है, पहले से ले चलता है और बारी बारी से चेक करता हुआ चलता है। जो भी आप अगर मिल गया बीच में तो ठीक है, वरना अगर वो लास्ट में होगा तो लास्ट में मिलेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि वो ना भी हो आपके पास, मीन्स अगर वो लास्ट में पड़ा है एलिमेंट तब भी आपको पूरे एन एलिमेंट सर्च करने पड़े, और अगर एलिमेंट नहीं है तब भी आपको एन एलिमेंट सर्च करने पड़े। तो रोस्ट के वर्स्ट केस क्या बन गया, ऑर्डर ऑफ एन। ठीक है बात। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, C, order of n. Next question देख लेते हैं। तो नेक्स्ट है, which of the following is a disadvantage of linear search? Require more space, Greater time complexity compare to the other searching. अब वो कहता है रिक्वायर्ड मोर स्पेस, ज़्यादा स्पेस की जरूरत, क्योंकि जितने एलिमेंट आपके पास हैं उतना मेमोरी में स्पेस तो आपको चाहिए ही चाहिए। एक्स्ट्रा कब कहा जाता है? एक्स्ट्रा का मतलब होता है ये तो आपके पास इनपुट है, इनपुट के लिए तो जो स्पेस चाहिए वो तो हमें चाहिए ही चाहिए, लेकिन अगर इनपुट के अलावा एक्स्ट्रा स्पेस आपको लगता है ना सर्च करने में, वो कहलाता है एक्स्ट्रा, ठीक है। लेकिन इनपुट का जो मेमोरी में स्पेस है वो एक्स्ट्रा नहीं है, इनपुट के अलावा जो स्पेस लगेगा वो एक्स्ट्रा होता है। तो आपके पास ज़्यादा स्पेस तो नहीं लगेगा, लेकिन greater time complexity compare to the other searching, क्योंकि एन एलिमेंट है और एन ही आपको सर्च करने में वर्स्ट केस में टाइम लगता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, B. Is there any difference in the speed of execution between linear search, recursive versus linear iterative? Iterative और लीनियर का मतलब मैंने बताया था। आइटरेटिव मतलब होता है जब आप फॉर लूप का यूज़ करते हो, ठीक है, और रिकर्सिव का मतलब होता है कि जब आप फंक्शन कॉल की हेल्प से प्रोग्राम बनाते हो। तो रिकर्सिव में हमारे पास यूज़ होता है स्टैक, ठीक है, रिकर्सिव में हमारे पास क्या यूज होता है, स्टैक। और आइटरेटिव का मतलब होता है जब आप फॉर लूप का इस्तेमाल करते हो। तो लीनियर सर्च के केस में कोई डिफरेंस नहीं है दोनों के बीच में, ठीक है बात। यहाँ पर अगर हम बात करें फॉर लूप, फॉर लूप में क्या होगा कि वो जितने भी आपके पास एलिमेंट होंगे ना उतना एंड टाइम वो चलेगा, ठीक है, ठीक है बात। लेकिन अगर हम फंक्शन को यूज़ करते हैं ना, फंक्शन को यूज़ करते हैं तो फंक्शन को हमें करना पड़ता है कॉल। फंक्शन को क्या करना पड़ता है, कॉल। फंक्शन को कॉल करने के बाद कोड आपके पास एग्जीक्यूट होगा सर्च करने वाला। लेकिन फॉर लूप में ऐसा कुछ नहीं है, फॉर लूप में डायरेक्ट फॉर के अंदर गया और कोड एग्जीक्यूट हो गया, लेकिन फंक्शन में पहले कॉल करना पड़ेगा फिर वो एग्जीक्यूट होगा। तो इसलिए थोड़ा सा डिफरेंस है एग्जीक्यूशन में आइटरेटिव में और रिकर्सिव में। रिकर्सिव में फंक्शन कॉल होता है, स्टैक का यूज़ होता है, तो इसलिए इसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है आइटरेटिव के मुकाबले, ठीक है बात। तो इसलिए आंसर क्या बन गया, linear search iterative is fast, क्योंकि इसमें फंक्शन कॉल नहीं होता ना, फंक्शन कॉल करने में टाइम लगता है, क्योंकि फंक्शन कॉल करने में इसलिए टाइम लगता है क्योंकि जब हम फंक्शन कॉल करते हैं ना तो हमें जो मेमोरी के अंदर स्टैक है ना उसका इस्तेमाल करना पड़ता है, तो उसी में टाइम कंज्यूम होता है, रिकर्सिव में, आइटरेटिव में नहीं होता, ठीक है। ये आप याद रखना, लीनियर सर्च रिकर्सिव और लीनियर सर्च आइटरेटिव में, क्योंकि लीनियर सर्च ज़्यादा, लीनियर सर्च आइटरेटिव ज़्यादा फास्ट है रिकर्सिव के मुकाबले। अब अगला क्वेश्चन उसने कहा what is the advantage of recursive approach than iterative approach, क्या है ये? अब फॉर लूप में जो है कोड ज़्यादा लगता है आइट्रेटिव में और रिकर्सिव में कोड कम लगता है, ठीक है, इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, less code and easy to implement. याद रखनी है, ये दो इंपॉर्टेंट बातें हैं कि लीनियर जो आइट्रेटिव है वो फास्ट है लीनियर रिकर्सिव के मुकाबले, और जो लीनियर रिकर्सिव है उसके अंदर कोड कम लगता है, ठीक है, और उसको इम्प्लीमेंट करना आसान है। तो इसका आंसर क्या आएगा, बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं सेवन्थ। तो यहाँ पर लिखा है what is the worst case complexity of binary search using recursion. ठीक है, अब बाइनरी सर्च केस में अगर हम बात करें जो बाइनरी सर्च है, ठीक है, उसके अंदर जो बेस्ट केस होता है ना, बेस्ट केस तो होता है ऑर्डर ऑफ वन, ठीक है, और जैसे लीनियर सर्च में बेस्ट केस था ऑर्डर ऑफ वन, इसी तरह बाइनरी सर्च में भी कि आप जो एलिमेंट सर्च कर रहे हो डायरेक्ट आपको वही मिल गया, तो ये ऑर्डर वन होता है। लेकिन इसमें एवरेज या फिर रोस्ट केस, ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थी है ऑर्डर ऑफ लॉग एन। ठीक है बात, तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, B, order of log N के worst case time complexity binary search की क्या है, ऑर्डर ऑफ एन, क्योंकि इसमें रोस्ट, वर्स्ट और एवरेज दोनों क्या होती हैं, ऑर्डर ऑफ लॉग एन। अब लिखा है what is the average case of time complexity binary search, ये भी क्या है, ऑर्डर ऑफ लॉग एन। ठीक है जी बात। अब इसमें लिखा है which of the following is not an application of binary search. अब ये आपके पास टू सर्च अनऑर्डर लिस्ट, आपको ये भी पॉइंट याद रखना है कि जो बाइनरी सर्च में जो लिस्ट होती है ना, जिसमें आप सर्च करते हो, वो होती है हमेशा ऑर्डर्ड। क्या होती है, ऑर्डर्ड, मतलब आपके पास वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में मिलेगी आपको। ठीक है, अगर ये है ten, twenty, thirty, forty, fifty, इस तरह से आप बाइनरी सर्च को इनपुट दोगे तब तो बाइनरी सर्च वर्क करेगा। अगर ये जैसे ऑर्डर्ड या इंक्रीजिंग ऑर्डर में है तब तो बाइनरी सर्च वर्क करेगा। अगर उसकी इनपुट ऑर्डर्ड नहीं है, अगर वो मान लो ऐसी होती है थर्टी, ट्वेंटी, फोर्टी, मान लो फिफ्टी, फोर्टी, ये अनऑर्डर्ड है ना, तो इस पे बाइनरी सर्च वर्क नहीं करता। बाइनरी सर्च वर्क करता है हमेशा ऑर्डर्ड या इंक्रीजिंग ऑर्डर पर। एक होती है डिक्रीजिंग, उसको कहते हैं रिवर्स सॉर्टेड, ठीक है, लेकिन ये हमेशा ऑर्डर्ड यानी कि सॉर्टेड लिस्ट पर काम करता है। आगे बात समझ में, मतलब कि सॉर्टेड ऑर्डर्ड लिस्ट पे काम करेगा, ठीक है। ऑर्डर्ड का मतलब ये बढ़ते क्रम में आपके पास आएगी, जनरली इंक्रीजिंग ऑर्डर में होती है। आगे बात समझ में, तो यहाँ पर ये जो उसने कहा कि कौन सी एप्लीकेशन नहीं है to search in unordered list, पर ये ऑर्डर लिस्ट में सर्च करता है तो अब ये इसकी एप्लीकेशन नहीं है। डिबगिंग भी किसकी एप्लीकेशन है, ये यूनियन ऑफ इंटरवल भी, फाइंड लोअर अपर बाउंड, ये आपको बाद में समझ में आएंगे, लेकिन आप याद रख लेना ये इनकी एप्लीकेशन है बाइनरी सर्च की। अब यहाँ पर लिखा है कि एक लिस्ट गिवन है five six seventy seven eighty nine ninety nine, searching element this, how many iteration are done until element is found. ठीक है, अब इसमें क्या करना है, लिस्ट है ना ये लिस्ट, अब ये देखो ये आपके पास लिखा है how many iteration are done until the element is found. अब इसमें कुछ नहीं लिखा है तो इसका मतलब ये किसकी हेल्प से सर्च कर रहा है, लीनियर, लीनियर सर्च किया है इसने, कुछ भी नहीं लिखा तो इसका मतलब हो गया है लीनियर सर्च। तो आप पहले एलिमेंट गए, दूसरे पे गए, तीसरे पे गए, चौथे पे गए, ठीक है बात, तो फोर्थ आइट्रेशन के बाद आपको ये मिलेगा। ठीक है बात, तो आंसर क्या आ जाएगा सी, क्योंकि इसने ये नहीं लिखा ना कि मुझे सर्चिंग लीनियर से करनी है या बाइनरी से करनी है। वैसे जनरली एग्जाम में लिखा आएगा आपके पास, अगर ये लिस्ट गिवन है लीनियर सर्च लगाना है या बाइनरी सर्च, इसमें नहीं लिखा है तो ये लीनियर सर्च हुआ। ठीक है जी बात। यहाँ लिखा है given a list, list given है आपके पास एंड सर्चिंग एलिमेंट हंड्रेड, इस लिस्ट में से आपको हंड्रेड सर्च करना है। What are the mid value corresponding array element generated in the first and second iteration. अब मिड वैल्यू, अब ये देखो शॉर्ट लिस्ट है ना, और मिड वैल्यू हम किसके केस में निकालते हैं, बाइनरी के सर्च, ये याद रखना है। जब मिड वैल्यू की बात आएगी ना, मिड वैल्यू की बात, तब हम यूज़ करते हैं बाइनरी सर्च, ठीक है ना, क्योंकि बाइनरी सर्च में क्या होता है, मान लो ये टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी है, बाइनरी सर्च हमेशा सबसे पहले जाता है मिडल एलिमेंट पर, ठीक है, फिर ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी, लेफ्ट पार्ट और राइट पार्ट। अगर जो सर्च करना है थर्टी है तो स्टार्टिंग में मिल गया, अगर जो सर्च करना है वो तीस से छोटा है तो हम इधर सर्च करेंगे, अगर जो सर्च करना है वो तीस से बड़ा होगा तो इधर सर्च करते हैं, तो हम मिडल एलिमेंट में जाते हैं। तो उसने वही कहा कि what are the mid values corresponding to array element generated in the first और सेकंड आइटरेशन, पहली बार में क्या बनेगी और दूसरी बार में। अब आप देखो कि हमारे पास जो लिस्ट है वो क्या है, Forty five seventy five, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात एलिमेंट है ना, तीन एलिमेंट ये इधर हैं और तीन एलिमेंट ये इधर हैं, तो बीच में क्या बना 90। तो पहली आइट्रेशन के लिए क्या बन गया 90, और सर्च क्या करना है 100। इस तरह से देख लें इसको, हम लिख लेते हैं एक बार। ये बन गया आपका forty five, seventy seven, eighty nine, ninety, फिर आ गया 94, फिर 99, फिर आ गया 100। ठीक है, अब तीन एलिमेंट ये हैं, इस तीन एलिमेंट ये हैं, तो मिडल क्या बना 90। तो पहली आइट्रेशन में हमारे पास एलिमेंट क्या बन गया मिडल 90। अब हमने सर्च, उसने कहा है सर्च करना है, सर्चिंग एलिमेंट है 100। ठीक है, तो जब आप 90 पे जाएंगे ना पहली बारी में, तो ये 100 तो है नहीं हमें, इसीलिए हम देखेंगे कि जो 100 है वो मिडल एलिमेंट से छोटा है बड़ा, 100 जो है मिडल एलिमेंट से बड़ा है, तो अब हम सर्च किसके किधर करेंगे इधर। तो अब हमारी लिस्ट बन जाएगी ये 94, 99 और 100। अब इस लिस्ट में फिर हम मिडल एलिमेंट पे जाएंगे, मिडल एलिमेंट क्या बना 99। तो यहाँ पर पहली बारी में मिडल एलिमेंट 90 था, दूसरी जब हमने लिस्ट हमारी छोटी हो गई तो उस केस में मिडल एलिमेंट 99 बना, तो आंसर क्या आ जाएगा 90 और 99। ठीक है, पहले 90 आएगा फिर 99, तो पहले 90 फिर आ गया 99। ठीक है जी बात। अब आ गया what is the time complexity of linear search with iteration. अब आपको पता है लीनियर सर्च जो है आपको वर्स्ट केस, जब वो कहते हैं ना बेस्ट या वर्स्ट या एवरेज केस कुछ नहीं लिखता, तब आपको जनरली वर्स्ट केस में जाना है, और वर्स्ट केस हमेशा लीनियर सर्च की क्या है ऑर्डर ऑफ एन। ठीक है, अगर वो लिखता है स्पेशली कि बेस्ट केस या एवरेज केस, तब आप देखोगे क्या बनेगा, लेकिन अगर वो कुछ नहीं लिखता तो हमेशा वर्स्ट केस के बारे में बात होती है। तो यहाँ पर कुछ नहीं लिखा तो हम वर्स्ट केस के बारे में बात करेंगे, वो होती है ऑर्डर ऑफ एन, क्योंकि सारे के सारे एलिमेंट आपको सर्च करने पड़ते हैं। What is the time complexity of binary search with iteration. ठीक है, अब बाइनरी सर्च चाहे आइट्रेशन है चाहे रिकर्सिव है, दोनों के केस में जो एवरेज, एवरेज कह लो या वर्स्ट कह लो, आइट्रेशन चाहे बाइनरी आइट्रेशन है चाहे बाइनरी रिकर्सिव है, एवरेज और वर्स्ट केस हमेशा क्या होती है ऑर्डर ऑफ लॉग एन। ठीक है, और बेस्ट क्या है ऑर्डर ऑफ वन। ठीक है, ये क्या है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, क्या है ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी।
ठीक है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एवरेज वर्स्ट हमेशा क्या होती है इसकी बाइनरी की ऑर्डर ऑफ लॉग एन, और बेस्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की है ऑर्डर ऑफ वन। लेकिन अगर वो स्पेस की बात करें ना, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी जो होती है आइट्रेटिव के केस में, ये याद रखना क्वेश्चन आ सकता है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आइट्रेटिव के केस में होती है ऑर्डर ऑफ वन। यहाँ पर बेस्ट वर्स्ट का कोई रोल नहीं है, हमेशा इस सीधा पूछा जाएगा कि स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आइट्रेटिव केस में ऑर्डर ऑफ वन होती है, और बाइनरी की बात कर रहे हैं हम यहाँ, binary iterative, space complexity binary iterative order of one, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बाइनरी रिकर्सिव ये होती है ऑर्डर ऑफ लॉग एन। ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखना। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बाइनरी आइटरेटिव केस में ऑर्डर ऑफ वन होती है और बाइनरी रिकर्सिव होती है ऑर्डर ऑफ लॉग एन। और अगर लीनियर सर्च की बात करें, लीनियर के केस में जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होती है ना, चाहे वो आइटरेटिव है चाहे वो रिकर्सिव है, इन दोनों के केस में ही वो ऑर्डर ऑफ वन होती है। ठीक है, ये नोट कर लेना आप पॉइंट। ठीक है, तो यहाँ पर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और बाइनरी सर्च विद आइट्रेशन क्या आ जाएगा, ऑर्डर ऑफ लॉग एन। और dash search take sorted order list divide it in the middle, तो यहाँ पर बाइनरी लिखा है, हैश लिखा है, लीनियर लिखा है, लेकिन बाइनरी सर्च हमेशा सॉर्टेड या ऑर्डर लिस्ट को, सॉर्टेड का मतलब है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। ठीक है, लिस्ट आपके पास या तो ऑर्डर्ड होगी या इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगी, वो हमेशा बाइनरी सर्च में होती है और वो हमेशा डायरेक्ट कहाँ जाता है, मिडल एलिमेंट पे जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बाइनरी। तो आज की वीडियो में इतने ही MCQ करते हैं, जो बाकी बचे हुए हैं हम वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसीलिए जो आपके पास क्वेश्चंस हैं बाकी बचे हुए हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद।